नवस्कार मैं जीशान जाविद आप देख रहे हैं न्यूस नेट्वर्ग तुडे शहर के वरिष्ट पत्रकार के घर में अज्यात चोरों ने लाखों की चोरी करणा दी सिटी कोटवाली थाना जığını अंतरकत बद्राओं में वरिष्ट पत्रकार इस समय रहा करते थे उनके घर पर वैटी राथ अज्यात चोरों ने धावाबो नगती सहीत लाखों के सोने चांदी पार कर दिया हम आपको बता दें, तेज प्रताप सिंग, पिता छोटे लाल सिंग, उम्र 34 साल, हिनोती, मनिकवार, थाना, मनगमा के रहने वाले हैं वर्तमान में, बदराओं में, किराय के मकान में रह रहे थे, एक अखवार में काम कर रहे हैं शहर के वरिष्पत्रकार हैं, रोज की तरह अपना काम खत्म करके, घर वापस लोटे, सब के साथ खाना खाया और सोने चले गए पूरा परिवार एक कमरे में सो रहा था, दूसरा कमरा बंध था, जिसमें अलमारी रखी थी, अलमारी में सोने चांदी के सामान और जेवर रखे हुए थे सुबह जब सोकर उठे, तो बगल के कमरे का दरवाजा खुला हुआ था जिसमें अलमारी में रखी थी, लाकर में सामान रखा था, सोने चांदी का, जिसमें सोने के तीन नग बंगल सूत, जुमका, चार अंगुठी, तीन कान के टाप्स, पांच चांदी के पायल, सहीद सोने चांदी के अन सामान, हैंड बैंग में रखे, चार जार रुपए, सा परिजनों के होश उड़ गये जिंदगी भर की जम्मा पूजी घर से नदारत थी तक काल पहुचे सिटी कुतवाली थाना अंतरगत चोरी की रिपोर्ट लिखाई हमारी टीम ने वरिस पतकार तेजप्रताप से बात की उनका सापतोर से कहना था रात में सब कुछ ठीक ठाकता जब हम सोए थे सुबा सो कर उठे तो देखा जिस अलमारी में सामान रखा था अलमारी खुली हुई थी सामान गायब था हमने तेजप्रताप से घटना को लेकर चोरी की जानकारी को लेकर तमाम तरीके से बातचीद गी थी हम आपको बताते हैं इन दिनों रीवा शहर में चोरी की वारदात कुछ जादा ही दिखाई दे रही है लगातार चोर ठंड का फायदा उठा रहे हैं ब्रेकी करते हैं मौका मिलते ही उस घर में अपना हाथ साफ कर देते हैं जहां उनकी पहले से नजर थी ये घर उनके लिए पूरता सुरक्षीत है इस घर में कुछ न कुछ मिल सकता है कुछ ऐसा ही तेज प्रताप के घर के लिए भी कहा जा सकता है पत्रकार हैं दिन बर घर के बाहर रा करते थे अज्यात चोरों ने सोचा होगा दिन बर टहलने वाला आदमी घर आएगा ठका मंदा सो जाएगा और हमें मौका मिल जाएगा वहाम उनके घर में लाकों की चोरी कर सकते हैं कुछ ऐसा ही हुआ तेज प्रताप के घर में सुनिए तेज प्रताप चोरी को लेक्ष कह रहे हैं अच्छियुन के कल जब रात में मैं आफिस से आया साड़े ग्यारा पॉनिवारा बज रहे थे खना भी ना खा करके मैं सो गया परिवार साहिद सब सो बच्चे भी है थे सब सो गया बगल वाले रूम में जहां आलमारी रखी तो पोजा घर था वहां आलमारी रखी हुए थी सुवए जब छे बजे उठे तो देखे तो आलमारी खुली थी बगल का दर्वाजा भी खुला हुआ था तो हमने कहा कि यह सोचा कि यह दर्वाजा कर खुला क्यों तो हम सुचे साहथ सुवए घर को कोई आदमी उठा होगा तो देखे तो आलमारी से पुरा समान गया थे तो उसमें कैस जो थे वो गया हैं और सोने चांदी के जो जेवर थे वो सब बैव थे लाकर में 77,000 थे और उसमें एक छोटा पर्स था एडियो जो बाला उसमें करीब लगभग 4,000 के करीब उसमें भी थे सोने चांदी उसमें बहुत सारे समाना हैं उसमें समान है लिस्ट है कि सि उसमें लाकर में रखाो थे तिननक मंगल सूत्र सोने का और नंजिल जुम पालन फाल सोने यह था और चारनक सोने के अंगोठी थे और तीन नग कान का टपस था एक नग छोटी जुमकी सोने की पांस रंग छाइल पायल चांडी की थाली एक नग चांदी की सुपाटी ती चांडी के लक्ष्मिय गोडेश जी थे और एक नग यू थी जाए तो कमसम छह साथ लाग रूपर से उपर के जा रहे हैं यह बद्राओं की है भुहिया बाबा में गुड़ रोड में ही है भुहिया बाबा के बगल में मकान है वह रहता हूं थाना सेड़े को त्वाले अब संदे तो किसी के उपर नहीं है किसको अपन बता सकते हैं चोरी तो चोर अग्यात है हां रिपोर्ट हो गई है केस परताब से ताज़त अरीन खबरों के लिए न्यूज नेटवर्क टुड़े से जुड़े रहे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए और देखते रहिए न्यूज नेटवर्क टुड़े